एक चंगली चंगल का राजा सेर है, जिसकी बासाहत के आगे बड़े से बड़े जीव अपना सेर जुकाते हैं, जिसकी एक आहट किसी भी जानवर को दुम दबा कर भागने पर मजबूर कर देती है, वहीं दूसरी ओर है, चंगली चानवर हाईना, जो बहुत खतरनाख होते ह लकडबगों के बारे में कहा जाता है, कि इनका पेट अंधा कुआ होता है, यानि ये कितना भी खाएं, इनका पेट नहीं भरता, क्या होगा जब चंगल का राजा सेर और हाईना आमने सामने होंगे, क्या चंगल का राजा इन्हें कुत्ते की मौत मारेगा, या हाईना, सेर प्रत्वी रूप से संबंधित नहीं हैं बलकि इनका एक अलग परिवार होता है ये प्रत्वी पर लगभग 24 मिलियन वर्सों से हैं हाइना अफ्रीका और एसिया की सवाना घास के मैदान जंगल और पहाडों पर पाए जाते हैं बात करें इनके जीवन काल की हाइना उस्तन 12 स देखने को मिलती है सबसे बड़े आकार का हाइना स्पॉर्टेड हाइना है जिसके सरीर की लंबाई 4 से 5.9 फेट और इनकी उचाई 2.5 से 2.6 फेट तक लगभग होती है बात की जाए इनके वजन की तो ये 40 से 86 किलोग्राम तक वजनी हो सकती है हाइना समू में रहने वाले जानवर हैं और ये सिकार भी समू में करते हैं ये इतने खतरनाक होते हैं कि जानवरों की हट्टी से लेकर खुर तक खा जाते हैं हाइना में केवल चित्तिदार और धारीदार हाइना ही आदम खोर होते हैं चित्तिदार हाइना के समू में मादा हाइना का वर्चस होता है इ लुकि इनके रहने का छेत्र और आहार एक जैसा है। यहां सेर सिकार करने के बाद उस समय के लिए आराम करते हैं और अपनी एनरजी को रिश्टोर करते हैं। हाइना की सुंगने की छमता बहुत तेज होती है। ताजे खून की महेक उन्हें सिकार तक खिंच लाती है। सेर के इस सिकार को हथियाने के लिए सेर से भी ये लड़ाई करने को कयार रहते हैं। जहां हाइना के जुंड में 70-80 हाइना होते हैं। हाइट और वजन के मामले में सेर हाइना से काफी बड़े होती हैं। लेकिन हाइना के जबडे सेर से मजबूत माने जाते हैं। जाहिर है एक सेर और हाइना के आमने सामने की लड़ाई में सेर हाइना को पटक कर मारेगा। लेकिन हाइना सेर के मुकाबले काफी चालाख होती हैं। इसलिए ये सेर से हमेशा जुंड में लडाई करती हैं। लेकिन देखा गया है। सेर समाधिक जानवरों की स्रेडी में आती हैं। ये अपने प्राइड में रहना पसंद करती हैं। इसलिए एनिमल किंग्डम के दूसरे जानवर इन पर हमला करने से बसती हैं। लेकिन वहीं पावर्फुल हाइना का समोग। धोजन के लिए इनसे दो-दो हाथ करने से पीछे नहीं अटतें। कई बार सेर को भी हार का सामना करना पड़ जाता है। यूथोपिया के रेगिस्तान में 1999 में 35 हाइना और 6 सेरो के बीज भयानक खूनी संगर से 20 दिनों तक चला था। जिसका अंत ये हुआ सारे हाइना और लौयन मारे गए थे। इतियास के जानवरों में सबसे बड़ा ये वर्ड वार था। दोस्तो आज के लिए बस इतना ही। आपको क्या लगता है ये जंग कौन जीतेगा कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो लाइक, सेर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।